इस लेक्चर में हम मद्दप्रदेश की सामान्य परीचे की बुक डिसकस कर रहे हैं 2022 की पूनेगर पब्लिकेशन की इसके साथ एक एटलस निसुल काता है दोस्तों ये एटलस को हमने पूरा पढ़ा चुके हैं आप हमारे चेनल की प्लेलिस्ट को विजिट करके देख सकते है इस लेक्चर में हम फोर नंबर का चेप्टर को डिसकस करेंगे चेप्टर फोर मद्दप्रदेश में प्रथम वा एकमात्र मद्दप्रदेश में प्रथम वा एकमात्र के अंतरगत कई सारे टॉपिक दी रखे हैं तो इसके पहले हमने मद्दप्रदेश ये चेप्टर हमारा मद्दप्रदेश में प्रथम वा एक मात्र यह मद्दप्रदेश के प्रथम वेक्ति हमने कंप्लेट करा दिया है चैनल में प्लेलिस्ट है जाके देख सकते हैं मद्दप्रदेश में देश मद्द प्रदेश का देश में प्रथम वा एकमात्र डिसकस करेंगे मद्द प्रदेश ने देश में किस चीज में प्रथम हासिल किये और एकमात्र हासिल किये उस टाइप के फेक्ट को डिसकस करेंगे जो परिक्षाओं में पूछे जाते हैं यहां लेक्चर मेरे द्व पर आधारित देश का पहला केंदर मद्द प्रदेश के इंदोर सहर में इसकापित किया गया है तो ये electronic beam radiation पर आधारित देश का पहला केंदर इंदोर में खोला गया है दोस्तों इलेक्टरानिक बीम डिएशन के जो कोरोना चल रहा था उस टाइम पे कोरोना सेमपल रखने वाले कंटेन्थ सही तो मेडिकल युपकरण स्टाइलिज करेंगे और केट इंदोर्म बनाया गया था, केट इंदोर्म बनाया थैं देश का पहला केंदर था, इलेक्टरानिक बीम रेडियेशन के जरिये मेडिकल उपकरनों को इसीरलाइच करेगा इस लिए बनाये गया यह ऩर अगला फेक्ट मद़प्रदेश आईसा पहला राज बन गया है जहाँ संग्र हाल है और इस मारखो के प्रवेश के लिए e-ticketing व्यवस्ता लागू की गई है याने आपको संग्रहाल है और इसमाराकों में प्रवेस करना है तो उसके लिए e-ticketing व्यवस्ता लागू की गई है e-ticketing का मतलब होता है i-seat व्यवस्ता जो ticket जो railway counter पर गए बिना याने counter पर गए बिना घर से ही हम booking कर सकते हैं तो समझ में आगा है लेकिन e-ticketing ग्रहाका को यात्रा के दावरान अपने हाथ पर याने जाने के दावरान अपने हाथ पर उसकी परची जो रिसिप्ट निकलती है उनलाइन उसको लेके जाना पड़ता है तो संग्रहाल है और इस मारकों के लिए प्रवेश के लिए e-ticketing विवस्ता लागू करने वाला देश का पहला राज्य मद्यप्रदेश बन गया है अगला है देश के सभी सासकी नीजी और सारवजनिक छेतर के संस्तानों में मद्यप्रदेश में विद्धुत वित्रन कमपनी पहली ऐसी कमपनी बन गई है जिसने अपनी कमपनी छेतर के भोकताओं के लिए सिकायत दर्ज कराने के लिए artificial intelligent आधारित वेबसाइट की अगर आपको सिकायत दर्ज करवाना है तो यहाँ पर artificial intelligent पर आधारित वेबसाइट बनाई गई है artificial intelligent क्या होता है दोस्तो artificial intelligent मसीनों पे develop की गही नहीं आधुनिक तकनीक है जिसके माध्यम से एक मसीन सोचने समझने और निर्ने लेने की छमता का विकास हो जाता है उस मसीन मे अगला फेक्ट देखिए मद्द प्रदेश में एतिहासिक सहर ग्वालियर मद्द प्रदेश का एतिहासिक सहर है ग्वालियर और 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 चा और चा निवाडी में है तो ग्वालियर और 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 चा यूनेस्को ने अर्बन landscape city program के तहट world heritage city की सुची में सामिल किया ये direct question आएगा दोस्तों है न एतिहासिक सहर परिद्रस से परियोजना इसको बोलते हैं ये जो नाम है अर्बन landscape city program इसको हिंदी में बोलेंगे एतिहासिक सहर परिद्रस से योजना मद्द प्रदेश के ग्वालियर और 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 चा सहर को यूनेस्को द्वारा किसके द्वारा दोस्तों यहां पे यूनेस्को यूनेस्को के द्वारा यूनेस्को के द्वारा एतिहासिक सहर परिद्रस उसकों इंग्लिज में बलेंगे Historic Urban Land से प्रोजेक्ट के से तहट चुना गया है है ना तो यह बहुत बड़ी उपलब्दी है हमारे लिए UNESCO ने चुना है UNESCO के बारे में जान लीजिए United Nation Education Scientific Culture and Organization होता है इसका मुख्याल है फ्रांस की राजधानी पेरिस में है तो प्रोग्राम के तहट World Heritage City की सूची में सामिल किया है किस किस को सामिल किया है डायरेट कोस्चन आ जाता है गौलियर और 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 चा को मद्द प्रदेश देश का पहला Skill Development Center भोपाल में खुलेगा भोपाल के हाताई खेडा में खुलेगा तो Skill Development Skill Development खुलेगा डायरेक्ट याद रखना है डायरेक्ट कोस्चन पूछा जाता है Skill Development के उपर Center कहां खुलने वाला है कौसल विकास केंदर ये भोपाल में खुलेगा अगला फिक डिसकस करेंगे लागू करने वाला देष का पहला राज्य मदप्रदेश बन गया मदप्रदेश का पानी का अधिकार कांून लागू होगा पानी का अधिकार कानून लागू होगा पानी का अधिकार कानून में जो कानून बनाया गया पानी का अधिकार उसो कानून में पानी की बरबादी को रोकने के लिए कड़े प्रावधान रहेंगे जो पानी की बरबादी करते हैं दोस्तों पानी की बरबादी नहीं करना चाह यह तो पानी की बरबादी करने के लिए विशेश कड़े प्रावधान रहेंगे उस एक्ट के तहट तो मत्य प्रदेश में पानी का अधिकार कानून लागू किया जाएगा यह ऐसा करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है अगला है देश में लगातार चौथी बार देश में लगातार चौथी बार 2017 में, 2018 में, 2017 में, 2018 में, 2019 में और 2020 में सफाई में, स्वक्षता में नंबर वन पाने वाला हमारा इंदोर सहर है इंदोर एकलाउता सहर है तो direct question आता है इंदोर लगातार पाँज बार पाँज बार हो गया दोस्तों इसके बाद भी एक और बार मिल गया है तो इंदोर लगातार पाँज बार सबसे साफ सुत्रा सहर है भारत का इंदोर लगातार पाँज बार तो इसको याद रखना है सन भी याद रखना है अगला है मदप्रदेश राज ने राज के देख का पहला time bank खोलने का निर्णा लिया है time bank खोलने का निर्णा लिया गया है मदप्रदेश में हर जिले में time bank खोला जाएगा जिले के भीतर बेंकों की संक्या पर कोई लिमिट नहीं होगी Time bank का मतलब है यहाँ पे limit नहीं होगी Time bank कोई limit नहीं होगी मद्ध्परदे्च की कमलना सरकार ने यहाँ किया था उस time पे देश का पहला Time bank लाया जा रहा है जो अपनी स्वेक्छिक सेवा के बदले credit hours मिलेगा credit hours मिलेगा तो time bank खोला जा रहा है time bank का मतलब क्या है यहाँ पे और यह time bank जो है यह आनंद विभाग ने इसके आदेश जारी किये time bank खोलने का आनंद विभाग जो बनाया गया हमारे मद्द प्रदेश में आनंद विभाग जिसको आध्यात्मिक विभाग ने इसके संबंद जारी किये time bank समझ में आगे limit नहीं रहेगी पैसा निकालने की limit नहीं रहेगी बस यही उसी से related है अगला है मद्द प्रदेश का याने देश का पहला helmet helmet जो helmet लगाते हैं अपन देश का पहला helmet bank निमच में 10 फरवरी 2019 से सुरू हुआ तो देश का पहला मद्द प्रदेश में के निमच जिले में जल्द ही देश का पहला helmet helmet bank सुरू होगा इसका फायदा जिले की 236 पंचायतों को मिलेगा जिला पंचायत समीति के मुताबिक इस योजना को लाने का मकसद लोगों की सुरक्षा और बढ़ते हादसे में कमी लाना है जो लोगों की सुरक्षा और बढ़ते हादसे होते हैं बीना helmet चला है उसमें कमी लाना है पहले चरण में इसकी सुरूआत हो चुकी है तो बस इसका उद्देश से क्या है बस यह इसका उद्देश यही है इसका मकसद यही है कि लोगों की सुरच्छा और बढ़ते हाथ से में कमीला न हेलमेंट बेंग लेकिन कहां खुला था पहला पूछेगा तो नीमच में है ना नीमच में खोला गया यह मंजूरी मिली है दस फरवडी 2019 को अगला है ओडी फ्री हर्बल प्लस सर्टिपिकेट पाने वाला देश का पहला राज्य मद्द प्रदेश है प्लस सर्टिपिकेट पाने वाला देश का पहला राज्य इनद ओर यह इंगली सब्द लिखा हुआ इसलिए अपने को समझ नहीं आ रहा है प्लस सर्टिपिकेट का मतलब है खुले में सोच से मुक्त double plus certificate प्रदान किया जाएगा उसको बोलते हैं खुले में 100 से मुक्त certificate पाने वाला देश का पहला राज्य मद्द प्रदेश है next है मद्द प्रदेश के गौलियर में देश का पहला दिव्यांग खेलकूद दिव्यांग खेलकूद का निर्मान किया जा रहा है दिव्यांग खेलकूद तो मद्द प्रदेश सरकार ने पहले दिव्यांग खेलकूद रिस्टेडियम जो गौलियर में triple ITM के सामने जो triple ITM है महाँ पे गौलियर में उसके सामने बन रहा है ये 22 hectare भूम पर आवांटित कर दी गई है केविनेटर नहीं समंजूरी दे दी है और यहां देश का पहला खेल केंदर होगा जहां दिव्यांग खिलाडियों को ना सिर्फ खेलों का हुनर सिखाया जाएगा बलकि पढ़ाई भी कराई जाएगी दिव्यांग खेल कूद केंदर पूछेगा गौलियर टिक करना है अगला है देश का पहला घुड सावारी इंडोर इस्टेडियम कहां पे है यह भोपाल में दोस्तों देश का पहला घुड सावारी इसमें कोई बताने लायत का नहीं है घुड सावारी करते है न उन लोग के लिए इंडोर इस्टेडियम मनाया गया है तो देश का पहला एक पन्ना जिला एक इनहारेश है सपोर च्छतरपूर तो च्छतरपूर में देश का पहला हीरा संग्र हाल है हीरे का म्यूजियम बनाया जाएगा तहाँ पर खजुराः में तो मद्धुप्रदेश के उज्जयन के जोतीरलिंग, जो है महाकालेशवर जोतीरलिंग जल्द ही ऐसा मंदिर के रूप में जाना जाएगा, जहां देश का पाइला सेप प्लेस होगा ऐसा प्लेस जहां प्रसाद से लेकर खान पान की हर सामगरी गुडवत्ता मानकों पर पूरी तरह से खरी उतरेगी यह इसका मतलब सेप भोग प्लेस होता है सेभ भोग प्लेस का मतलब जहां प्रसाद से लेकर खान पान की हर सामगरी गुडवत्ता माना को पर कूरी तरह से खरी होगी यह देश का ऐसा मंदिर बन जाएगा महाकाल की नगरी उज्जयन जै महाकाल अगला फिक्ट है मद्द प्रदेश में उज्जयन में देश का पहला ही तेसी नियाले को बोलते हैं चाइल्ड फ्रेंडली कोर्ट बनाया जाएगा यह 11 जुन 2019 को लोकारपण हुआ इसका और सहर में जिला एवं 17 नियाले परिसर में बनेगा तहां बनेगा है जो सहर है सहर के जिला एवं 17 नियाले परिसर में बनेगा तो यह हितोसी नियाले को इंगलिस में बोलते हैं Child Friendly Court तो देश का पहला Child Friendly Court उज्जयन में सुरू है इस बाल यानि ये बाल हितोसी नियाले में गवाई के लिए आने वाले बच्चों को ना सिरुफ परिवारिक हितोसी मिलेगी बलकि वे बिना डर के बयान दे सकेंगे जो बच्चे होते हैं वो फ्रेंडली का मतलब कहा है बच्चों को Child Friendly वो बिना डर के बयान दे सकेंगे बच्चों के अनुरूप इसे तयार किया गया है जिसमें बच्चों के मनुरंजन के लिए भी खिलोने भी रखे गाए हैं तो यहां पर यह बच्चे बीना डर के दवाई गभाई दे सकेंगे इसलिए बनाया गया ही तोसी नियाल है जिसे चाइल्ड फ्रेंडी नियाल है उज्जे नियाद रखना है अगला है मद्यप्रदेश के चिंदवाडा में देश का पहला मक्का उत्साओ आयोजित हुआ था कब हुआ था 29 और 30 दिसंबर 2008 को मक्का को बोलते हैं C.O.R.N. क्रॉन सिटी है ना चिंदवाडा को क्रॉन सिटी भी कहा जाता है दोस्तों चिंदवाडा को क्रॉन सिटी भी कहा जाता है मक्का सबसे जादा देश में चिंदवाडा में होता है मक्का यहने भुट्टा खाय होंगे आपने तो मक्का सबसे जादा चिंदवाडा में होता है मक्का चिंदवाडा को क्रॉन सिटी भी कहते है और मक्का यहीं पे अनुसंदान केंदर सिहोर में देश का पहला एक मातर चना बेंक बनाया गया है तो सिहोर में चना बेंक बनाया जा रहा है और यह कहां बनाया जा रहा है तो यह महाविध्याले का नाम है रफी एहमत की दवाई क्रसी महाविध्याले एवं में अनुसंदान केंदर में सिहोर म बनेगा कुन से कालेच का नाम याद रख लो अगला है मद्द प्रदेश में याने मद्द प्रदेश के गौलियर में देश का पहला दिव्यांग खेलकूद बनेगा तो अब भी बताया था मैंने दिव्यांगों को वहाँ पर मनुरण्यन पढ़ाई से रिलेटेड सिकाया भी सारंगी आप क्या होते जानते हैं सारंगी सारंगी एक गाई के प्रदान भारती सास्त्री संगीत का वादियंत्र होता है एक वादियंत्र होता है सारंगी एक गायक गायकी प्रदान भारती सास्त्री संगीत का वादियंत्र होता है तो देश का एकमातर राज है जहां कि उत्सव का हामन आया गया मद्द प्रदेश याद रखना है बस नेक्स्ट कोस्चन एसीया का सबसे बड़ा कीचल बांद यह सीवनी जिले में भीमगड में भीमगड नामक गाउं में है तो डारेट कोस्चन आता है भीमगड बांद गहां पर है सीवनी जिले में है कौन सी वैन गंगा नदी पर है दोस्तों यह ACA का सबसे बड़ा मिट्टी से निर्मित बांध है इसलिए उसको कीचल बांध बोलते हैं ACA का सबसे बड़ा मिट्टी से निर्मित बांध या कीचल बांध सिवन जीले में है वैन गंगा नदी पर भीमगण नामा की स्तान पर उसको भीमगडबांद के नाम से भी जाना जाता है वैनगंगा नदी पर है और भीमगडबांद के परियोजना का नाम रखा गया था संजे सरोवर सरोवर परियोजना यह परियोजना का नाम क्या है संजय सरवर परियोजना है इस परियोजना के अंतरगत भीमगण बांद बनाया गया था जो ACA का सबसे बड़ा मिट्टी से निर्मित कीचल बांद है खतम अगला है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के तहत क्रियानवेन के लिए भारत सरकार द्वारा सर्व स्रेश्ट प्रदर्शन करने वाले राज्य के रूप में इस्तान प्राप्त किया है बाली काओं को संरक्षन और ससत बनाने के लिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की सुरुवात ये बेटी पढ़ाओ ये योजना की सुरुवात 22 जनवरी 2015 की गई थी 22 जनवरी 2015 की गई थी और यह मद्दप्रदेश का चैन किया गया है सर्वस रिष्ट प्रदर्शन के रूप में अगला है मद्दप्रदेश में नाबालिक लड़कियों के दुस्क्रम पर फांसी का प्रावधान करने वाला देश का पहला राज्य है नाबालिक लड़कियों के साथ जो दुस्क्रम करता है उसको फांसी का प्रावधान करने वाला देश का पहला राज्य बन गया हमारा मद्दप्रदेश तो मद्य प्रदेश में ऐसा लागू कर दिया गया है कि जो नाबालिक लड़कियों के साथ दुस्क्रम करते हुए पढ़ाया जाता है जो दुस्क्रम करता है उसको फांसी की सदा दे दी जाएगी अगला फेट है मद्यप प्रदेश के खंडवा जिले में भंगवांत राव मंडलोई करसी कालेज में देश का पहला जैविक कपा करसी कालेज तो देखो कपा सनुसंदान केंदर खरगोन में है यहां क्या बात हो रही है यह जैविक कपा सनुसंदान केंदर यह कहां खोला जाएगा यह खंडवा जिले में खोला जाएगा और खंडवा में खोला जाएगा तो खंडवा में खोला जाएगा खंडवा में कालेज का नाम क् तो मार्गों के लिए सुईदा, मार्ग सुईदा के अंदर के नीती बनाई गई है, नियम कानूर बनाए गए हैं, है न, मद्यप्रदेश देश का पहला राज्या जा अपनी मार्ग सुईदा के अंदर नीती बनाएगा, बस इतना है याद रखना है, अगला है, मद्यप्रद प्रसिक्षन और अनुसंदान के अंदर छिंधवाडा के लिंगा गाओं में स्तित किया गया है। पहली वाइट टाइगर सपारी है ना तो विसु की पहली ऊगार सपारी मत्रदेश के सतनाौदेश के मुकूंदपूर रेस्क्यू सेंटर में इस्तापित किया गया है तो डायरेट कोश्चन आता है उसका वाइट टाइगर सपारी कहां खोला गया है स्वारी सतना जिले के मुकुंदपूर में खोला गया है और यह ऐसा भी कोश्चन बन सकता है मुकुंदपूर रेस्क्यू सेंटर कहां पे खोला सतना में नाम क्या है उसका वाइट टाइगर सपारी अगला है देश का पहला happiness मंत्राले का गठन 15 जुलाई 2016 को मद्ध प्रदेश ने किया गया एक Happiness मंत्राले बनाये गया है क्या नाम रहा गया उसका राज्य आनंद संस्तान तो जो नागरिगों को खुसहाली एवं परिपूर्ण जीवन के लिए अंत्रिक और बाहा सकुलता आवर्षयक है क्योंकि नागरिगों को आंत्रिक और बहारी सुख आनंद सब मिलना चाहिए इसके लिए एक मंत्रालेज बना दिया गया है तो नागरिगों की खुसहाली परिपून जीवन जीने के लिए आंत्रिक और बहा सांती इसके लिए सब भावतिक प्रगरती और सुईदा के अनिवा इसलिए एक happiness mantralay का गठन किया गया है जिसको बोलते है आनंद विभाग है न तो इसको बोल सकते happiness mantralay आनंद विभाग तो direct याद रखना है direct question आएगा direct happiness mantralay का गठन कब किया गया था 15 जुलाई 2016 किया गया था देश का पहला राज है बनाने वाला अगला question है 2016 में पर्याथन cabinet परियाठन केबिनेट का मतलब क्या है? MP Tourism Board यानि MP ने टूरिज्म केबिनेट टूरिस्म केबिनेट बनाने वाला देश का पाहिला राज 2016 में बनाया इसने तो इसको याद रखो बस इतना ही है अगला गोश्चन है मद्देप्रदेश देश का पाहिला राज है जहां एक साथ दो electronic manufacturing कलस्टर की स्टापना की मन्जूली प्रदान भारत सरकार द्वारा की गई है तो एक साथ दो electronic manufacturing कलस्टर यह Making India प्रोग्राम के तहट बनाया गया है Making India प्रोग्राम के तहट वित्ती वर्स में इहाँ decision लिया गया था कि मद्द प्रदेश में electronic manufacturing का cholesterol बनाया जाएगा तो एक साथ दो बन रहे हैं यहाँ पे मद्द प्रदेश में यह दो हजार का याने बस इतना ही याद रखो बस यह डायरेक्ट इतना है याद रखना है electronic manufacturing अब यहाँ पन्ना डिसकस करते हैं इसको फटा फट से खतम करते हैं अगला फेक्ट है मद्द प्रदेश लोक सेवा आयों की परिक्षा में अभ्यारती द्वारा चाहे जाने पर अभ्यारती द्वारा चाहे जाने पर उन्हें उनकी कॉपी की प्रतिलीपी 24 घंटे के अंदर उपलब्द कराने वाला देश का पहला राज्य मद्द प्रदेश है तो अभ्यारती हो के चाहे जाने पर उसके 24 घंटे के अंदर उनकी उत्तर काफी उपलब्द कराने वाला देश का पहला राज्य मद्द प्रदेश बन गया है अगला है देश में पहली बार Consolitated संयुक्त बिल्डिंग प्रणाली की सुरुवात मद्ध प्रदेश छेत्र वित्रण कम्पनी द्वारा की गई थी तो consolidated संयुक्त building प्रणाली ये प्रणाली है building प्रणाली ये मद्धप्रदेश विद्धुत वित्रण कंपनी के द्वारा सुरू की गई थी तो इसको यादी रखना है बस इसमें बताने लायक का कुछ नहीं है अगला है real estate regulatory bill 25 अक्टूबर 2016 को ऐसा करने वाला मद्धप्रदेश देश का पहला राज्य है ये कानून है जो भारती संसत ने पास किया है जिसके मदक से ग्रहाकों का निवेज बढ़ाना और उनके हितों की रक्षा करने के लिए लाया गया है इतना याद रखे बस अगला कोश्चन है देश का पहला भू गर्ब एवं खनीज म्यूजियम ग्वालियर में खोला जाएगा भू गर्ब एवं खनीज म्यूजियम याने ग्वालियर में बनेगा देश का पहला mining museum सर्वेक्षन टीम ने जारी किया है ये तो mining museum माइनिंग य जानकारी के लिए बता दू के नो सलालम क्या है तो के नो सलालम काफी तेज बहावाले पानी के संतुलिद बनाने का खेल है पानी को संतूलिद बनाने का खेल है इसमें रेस होती है धाइसो मिटर लंबी और बाहावी काफी तेज होता है पच्छीस गेट बनाये जाते है तो क्या है यह बताओं आपको देश का पहला केनो सलयलम कोर्ष मद्दप्रदेश के महस्वर के महस्वर की सहस्तर धारा में सुरू हुआ था सहस्तर धारा जो जलप्रपा था महस्वर में वहाँ पे सुरू किया गया था इसका उदगाटन खेल मंत्री ने किया था और वहाँ पर बनाये गया है तो यह डारेट आते रहता है बता दिया मैंने आपको केनो सलालम कोर्स महस्वर में केनो सलालम क्या है तो काफी तेज बहाव वाले पानी को संतुलिद बनाने के लिए खेल प्रतियों गीता है इतना आद रगें इंदोर में आर्टीयो कारेलय में देश का पहला आटो मेटेड लाइसेंस ट्रेनिंग ट्रेक तीन फरवरी 2017 को अग शुरू किया गया तो वहाँ पर परिभाहन विभाग दोरा क्या किया गया है इंदोर में लर्निंग लाइसेंस प्राप्त करने वाले लोगों का रिकार्ड आनलाइन नहीं किया जाता जिसके कारण इस्थाई लाइसेंस के लिए ड्राइविंग स्टेट मेच्वल रूप से नहीं किया जाता तो उन्होंने कहा ऐसे मामले की ऐसी सुरुवात करें इस्थाई ड्राइविंग लेसेंस की सुरुवात किया है जहा स्वासंचालीट ट्रेक का निड्मान किया गया है ड्राइविंग परिक्षण के लिए स्वासंचालीट होने वाला एक ट्रेक बनाया गया है लर्निंग लेसेंस ले जाओ आगे है समझ इंदोर में हुआ है ऐसा अगला है देश में प्रथम बास महाउत्साव का आयोजन आठ नाओ और दस अप्रेल को इंदोर में आयोजित हुआ था है ना विसु बास विसु बास सम्मेलन का आयोजन इंदोर में हुआ था बास के बारे में आप जानते हैं बास सबसे बड़ी एक सबसे बड़ी घास होती है बास और बास जिला बाला हाट हो कहते हैं बाला हाट में सरवधिक बास होता है हमारे मद्दप्रदेश में दक्षण पूरी वी वाले एरिया में और बास जो है इस्ट्रिक्स केलेमस इस्ट् 18 सितंबर को 222 दिवस के रूप में 18 सितंबर को मनाया जाता है ये एक बार इंदोर में आयोजित हो चुका है 2016 में अगला है मद्द प्रदेश के महस्वर नगर में परेठन के छेतर में सहस्तर धारा जल प्रपात में 11 मार्च से 14 मार्च 2016 तक देश का पहला काईनिंग और काईकिंग मेराथन चेंपियन आयोजित हुआ था अब भी जो हमने पढ़े थे वही वाला है ये देखो ये वाला जो सहस्तर धारा में पानी के तेज भाव से रिलेटेट कुछ बताया था तो वही वाला है ये तो इसको याद रखना है काईनिंग और काईकिंग मेराथन चेंपियन आयोजित हुई थी कहां महस्वर के सहस्तर धारा जल प्रपात में अगला है देश का पहला और दुनिया का च माइक्रो चिप की बनाने का प्लांट भोपाल में इस्तापित किया जाएगा अगला फेक्ट है एसिया का सबसे बड़ा अनुसंदान केंदर मद्यप्रदेश के सीहोर जिले के अमलाहा में पूलेगा ये direct question आते रहेगा तो ACA का सबसे बड़ा दलहन दाल वाली बात हो रही है दाल के उत्पादल में मद्दप्रदेस का प्रथमिस्तान है तो दलहन अनुसंदान केंदर कहा खुलने वाला है सिहोर के अमलाहा में अगला है मद्दप्रदेस के रीवा जिले की गुड़ तहसिल में मद्दप्रदेस का सबसे बड़ा सोलर उर्जा सोलर यानि मद्दप्रदेस का सबसे बड़ा अल्टरा सोलर ने अल्टरा मेगा सोलर पार के इस्तापित किया गया है 750 मेगा वाट इसकी छमता है यह मद्द प्रदेश का पहला है नुग पहला नहीं है मद्द प्रदेश में सबसे ज़्यादा वाट वाला है इसलिए सबसे बड़ा बोल सकते हैं इसको तो मद्यप्रदेस के रिवा जिले की गुड़ तइसिल में मद्यप्रदेस का सबसे बड़ा सोलर पार की स्तापित किया गया है 750 मेगा वाट हैना और यह जो यहां की बिजली होगी यह दिली मेटरों को तक देने वाला है कुछ परसंट और बहुत बड़ा एरिया में बनाया ह वर्स क्रसी कर्मन अवार्ड प्राप्त करने वाला मद्द प्रदेश का पहला राज है तो मद्द प्रदेश को लगातार पांच बार क्रसी कर्मन अवार्ड दिया गया है क्रसी कर्मन अवार्ड क्रसी कर्मन अवार्ड क्रसकों के सामाज की प्रगरती और क्रसी अच्छी हो र उलेक्तरोनिक मेल नीति स्वीधा को वैधानीक स्वरूर प्रदान किया है मंदप्र्देश नै और इनके उप्योग से दिशा निर्थे जारी ऑन विभागो रुटे संगतर नियम मंडल आदि और के विभा को स्वीधा का उप्योग कर्ते हैं वो email के माध्यम से किया जाएगा ऐसा email नीती बनाया है एक नियम कानूर बनाया email से related अगला है 14 जून 2014 को मेधा मेधा प्रोजेक्ट के तहत भोपाल के जेपी अस्पताल में मेधा महिला सेंटर केंदर की सुरुवात की गई है यहाँ देश का पहला stock crisis center है यहाँ देश का पहला one stock crisis center है तो यह भोपाल में बनाया दोस्तों यह भोपाल में बनाया जिसका नाम है मेधा मेधा प्रोजेक्ट मेधा महिला केंदर का सुभारम किया गया भोपाल में यह इसका उद्देश क्या है तो इसका उद्देश दुसकर्म पीडित महिलाओं को इलाज एवं कानूनी मदद मोहिया कराना है यह मदप्रदेश का पहला केंदर है आईसा कोई केंदर आने वाले दिनों में अन्ने राज़ों में भी शुरू किया जाएगा जा सकता है तो यह क्या है इसका उद्देश से क्या है दुसकर्म पीडित महिलाओं को इलाज एवं कानूनी मदद मोहिया कराना है मेधा प्रोजेक्ट लागू किया गया है मेधा महिला सेंटर केंदर बनाया गया है याद रखना है बोपाल में अगला है देश का पहला मलखंब अकादमी उज्जयन में खोली गई है तो मलखंब हमारा मदप्रदेश का राज की खेल है आप जानते तो देश की पहली मलखंब अकादमी की इस्तापना की गई है कहां उज्जयन में जहां खिलाडियों का मलखंब का प्रसीक्षण मिलेगा और जिस प्रसासन द्वारा राधा क्रिश्णन मंदीर की जमीन जो है वहाँ पे बनाया गया है बस इसना याद रखना है मलखंब अकादमी कहा है पूछेगा उज्जयन में मलखंब की सुरुवाद भी उज्जयन जिले से ही हुई थी अगला मद्यप्रदेश में किंणर बोर्ड गठित करने वाला देश का पहला राज मद्यप्रदेश है तो किंणरों के लिए एक बोर्ड बनाया गया है किंणर बोर्ड तो ये direct question आएगा किनर बोर्ड गठन करने वाला मत्यप्रदेश का पहला राज कुन सा है तो यहाँ पर जो है समगर किनर बोर्ड बनाये जा रहा है यहाँ केवल किनरों का database त्यार करेगा बलकि उन्हें अधिकरत certificate भी जारी करेगा यहाँ किनरों के लिए database भी तैयार करेगा बलकि उन्हें अधिकरत certificate भी जारी करेगा यह सब करेगा इस certificate के आधार पर किनरों को सास की विभागों में न्यूकती दी जाएगी यहाँ देश में पहला ऐसा है तो किनरों को दी जाएगी याने मद्दप्रदेश में किनर बोर्ड बनाया गया है सरकारी नौकरी भी ले सकेंगे किनर लोग जो परिक्षा पास करेगा समय में आगया, ये Kinder Board का गठन करने वाला देश का पहला राज, मद्द प्रदेश अगला है देश की पहली Skill Development University मद्द प्रदेश के इंदोर में स्तापित होने वाली है तो Skill Development University कहां बने की करें के पूछेगा इंदोर में टिक करना है बस अगला गुश्चन है देश का पहला ऐसा राज है जहां पर विकास खंड इस्तर पर अक्षय उर्जा सौप संचालित किया जा रहा है अगला है मद्द प्रदेश की धार्मिक नगरी उज्जयन में देश का पहला Design University की स्तापना की जा रही है तो महाकाल की नगरी उज्जयन में डिजाइन University बनने वाली है इसको याद रखना है अगला है मद्द प्रदेश की धार्मिक नगरी उज्जयन में विस्व का एक मात्र इस्तान है उज्जयन विस्व का एक मात्र इस्तान है जहाँ 21 जून को सूर्य जो है वो 90 डिगरी पर लंबवध होता है सूर्य जो है ये प्रत्वी हो गई सूर्य जो है 90 डिगरी पर लंबवध होता है दोस्तों सूर्य की सीधी किरन पढ़ती है वहाँ पे 21 जून को और 21 जून को ही अंतर राष्ट्री योगा दिवस के रूप में मनाया जाता है उत्री गोलार्त का सबसे बड़ा दिन 21 जून होता है तो उज्जेर महाकाल की नगरी उज्जेन में ऐसा होता है 21 जून को है प्रत्वी का केंद्र बिंदु भी कहा जाता है उज्जेन को अगला है मद्द प्रदेश का सत्पुला टाइगर रिजर्व जो है जो सत्पुला टाइगर रिजर्व जो है होसंगबाद में ये भारत का ऐसा टाइगर रिजर्व है जिसने अपने बागों का याने टाइगरों का DNA टेस्ट करवाया था आगर मालवा के सुसनेर तैसिल में विस्व का पहला गव अभ्यरन बनाया गया था गव माता के लिए गव अभ्यरन बनाया गया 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 गायों के लिए एक अभ्यरन बनाया गया तो ऐसा ये विस्व का पहला गव अभ्यरन था तो बास ये डारेट को श्चेन आता है गव हम याला पन्ना दिसकस क्रेंगे वीडियो थोड़ा सा लंबा है लेकिन बात यह है दोस्तों कि मैं बताने में कंप्रोमाइस नहीं करता जितनी भी जानकारी इंपॉर्टेंट है मैं बताता हूं इसलिए आपको वीडियो को पूरा देखना है अब नेक्स्ट फेक डिसकस करेंगे मद्प्रदेश परियठन को के लिए टेक्स फ्री स्वीदा उपलब्द करने वाला देश का पहला राज्य है तो टेक्स फ्री स्वीदा उपलब्द करा दी गई थी मद्प्रदेश के परियठन को के लिए ऐसा करने वाला देश का पहला र तो यह याद रखना है भीली भासा की फिल्म का नाम क्या था फैसला, हीरो इरो का नाम याद नहीं रखना है इतना ही पूछा जा सकता है बस वन विहार राश्ट्री उध्यान जो है भोपाल में ये जो इसको वन विहार राश्ट्री उध्यान को ISO प्रमालपतर भी मिला है ISO प्रमालपतर कोन से नंबर का तो ये ISO प्रमालपतर ये देख सकते हैं अवार्ड पाने वाला पहला राश्ट्री उध्यान है देश का देश का पहला राश्ट्री उध्यान है जिसको आईये से प्रमान पत्र मिला है और राश्ट्री उध्यान मैंने पूरा पढ़ा दिया हूं वहाँ जाके अब देख सकते हैं अगला है मद्यप्रदेस में राश् सौर्य उर्जज संचाली देश का पहला इको फ्रेंडली टेलिकॉम एक्सचेंज ये भोपाल में खोला गया जनवरी 2012 में तो ये पहला ऐसा है तो सौर्य उर्जज संचाली देश का पहला इको टेलिकॉम एक्सचेंज भोपाल में खोला गया इसको याद रखना है अगला किसानों के बेग खातों में अनुदान बोनस तथा अन्य राहित रासी सीधे जमा करने वाला देश का पहला राज्य है इसको भी देख सकते हैं क्रसी आर्थिक सर्वेक्षन प्रस्तुत करने वाला देश का पहला राज्य मद्य प्रदेश है अगला है इंदोर की अनुपमा सरगाय नाम है ये लड़की का अनुपमा सरगाय इनका नाम याद रखना है इंदोर की अनुपमा सरगाय अंतरराष्ट्री चेगबार निर्णायक की घोसना याने निर्णायक की परिक्षा उत्रीन कर इस खेल में देश की पहली अंतरराष्ट्री महिला निर्णायक बनने वाली सक्स है इनका नाम इंपॉर्टेंट है अनुपमा सरगाय अंतरराष्ट्री चेगबार निर्णायक की परिक्षा में उत्रीन करके इस खेल में देश की पहली अंतरराष्ट्री महिला निर्णायक बन गई है इंदोर की अनूपमा सरगाय अगला कोश्चन है काना टाइगर रिजरु देश का पहला परियटन इस्तल है जहां 33 बेग महिला एक गाइड प्रसीक्षन लेने के बाद सपलतपूरवा कारे कर रही है 33 बेग महिला एक गाइड जहां पर गाइड है जहां पर गाइड है आध्षिष्ट उनिवरसिटी खोली गई है वहीं पर इस्तापी थे तो याद रखना है पूछ़ा जाते रहता है बाद धिश्ट उनिवरसिटी कहां पर है 2013 में हुई थी इसकी इस्तापना अगला है देश का प्रथम राज्य है जिसमें लोग सेवा गयारंटी अधिनियम बनाया था तो लोग सेवा गयारंटी अधिनियम बनाया गया था यह न तो लोग सेवा गयारंटी अधिनियम पास करने वाला देश का पहला राज यह यह अपना मद्प्रदेश लोग सेवा गयारंटी अधिनियम बस लोग सेवा गय अगला है अधिवक्ताओं को सतत प्रसिक्षन और प्रसिक्षन देने वाला देश का प्रतम एडवोकेट कॉंटीनूडल लीगल एजुकेशन इंस्टिट्यूट मद्दप्रदेश के गौलियर सहर में इस्तापित किया गया है अगला है मद्दप्रदेश राज्ज इस्तार का मानव विकास सूचकांग या मानव विकास रिपोर्ट प्रस्तुत किया था राजगर ने किसके आधार पर जीवन प्रत्यास सुच्छा और प्रतिवेक्ती आयके आधार पर निकाली जाती है अगला है त्रहत्तरवा सविदान संसोधन के तहट जब त्रहत्तरवा सविदान संसोधन हुआ था उसके बाद पंचायती राजवेवस्ता को लागू करने वाला देश का पहला राज्य मद्दप्रदेश था त्रहत्तरवा सविदान संसोधन के बाद त्री इस्तरी पंचायती राजवेवस्ता को लागू करने वाला देश का पहला राज्य मद्दप्रदेश था जिला सरकार इस्तापित करने वाला देश पहला राज्य मद्दप्रदेश था मद्दप्रदेश का प्रथम मेडिको लीगल संस्तान मद्दप्रदेश की राजवेवस्तानी भोपाल में खोला गया है एक संस्तान बनाया गया है जिसका नाम है मेडिको लीगल संस्तान भोपाल में है याद रखना है हीरा उत्पादन करने वाला हीरा उत्पादन करने वाला देश का पहला राज ये मदप्रदेश है याने हीरा उत्पादन करने में देश में नंबर वन को होने है मद्द प्रदेश और मद्द प्रदेश को कोई नूर प्रदेश भी कहते हैं कोई दिक्कत नहीं है पन्ना प्रसिद्ध है हीरो के लिए अगला है मद्द प्रदेश याने देश का प्रथम मानव संगरहाल है भूपाल में है जिसकी स्तापना 1977 में की गई थी direct question आता है इंद्रा गांधी राश्ट्री मानो संगरहाल है भूपाल में है 1977 स्तापना देश का पहला आपदा प्रबंदक संस्तान भूपाल में बनाया गया आपदाओं से निपटने के लिए एक संस्तान बना दिया गया है है 1987 में की गई थी याद रखना है समझ में आ गया है यह दोनों की स्तापना याद रखना है दोनों की स्तापन तक पूची जाती है और काह यह भी पूछा जाता है नेक्स्ट डिस्कस करेंगे सरवधिक प्रोटीन भी में सबसे हितारा नीज में देश का सबसे बड़ा बिडियुत दोग कहां पर है जबलपूर में तेंदू पत्ता का भी राश्ट्री करने वाला देश का पहला राज जो मद्यप्रदेश था देश वा एसीया का सबसे बड़ा सारीरिक प्रसिक्षण महाविध्याल है याने फिजिकल इंस्टिट्यूट आप एजूकेशन इसका नाम है राणी लच्विबाई फिजिकल इंस्टिट्यूट आप एजूकेशन जो गौलियर में है इसकी स्थापना भी इंप्वार्टेंट मैं आपको बताता हूं अभी महाविध्याल है मद्दप्रदेश के गौलियर जिले में है इसी का नाम है द अगला है मद्दप्रदेश ही नहीं एसिया की प्रथम लेजर अनुसंदान केंद्र मद्दप्रदेश के इंदोर में इस तापित है तो लेजर अनुसंदान केंद्र इसी का नाम है राजा रमन प्रगत प्रयदोगी की केंद्र जो लेजर अनुसंदान केंद्र इंदोर में इसका नाम राजा रमन के नाम पे रखा गया है दोस्तों तो राजा रमन लेजर अनुसंदान के अंदर इंदूर में डारेट कोश्चन आता है याद रखना है अगला है मद्वेदेश हिंदी भासा में गजटीर प्रकासित करने वाला देश का प्रथम राज्य है गजटीर क्या होता है तो जो सरकारी कामकाच के जितने भी प्रसासन की जानकारी जो होती है सुईदा वो सब ग्रंथ के रूप में उपलब्द करा जाती है एक जगा पूरी एक जगा ग्रंथ के रूप में उपलब्द है। इस्तापी तहें और देश का पहला की देश का पहला रत्न परीशकरत केंदर जबलपूर में इस्तापी थायर कोस्चन आता है कि देश का पहला रत्न परिसक्रत के अंदर कहां पर है जबलपूर में है याद रखना है गलत नी करना है विलकुल भी अगला है देश ही नहीं एसिया का सबसे बड़ा सोयविन प्लांट या सयांतर या उज्जयन जिले में इस्तापीत है दोस्तों एसिया का सबसे बड़ा सो अगला कोश्चिन है मदप्रदेश में देश में सर्वधिक राष्ट्री उध्यान और अभ्यरन है तो हमारा मदप्रदेश जो है यह पूरे भारत में ऐसा राज्य है जहां पे सर्वधिक राष्ट्री उध्यान और अभ्यरन है इसलिए इसको दर्जा मिला हुआ है अगला है सर्वधिक भावित होती है इसलिए मद्यप्रदेश को नदियों का मैगा भी कहा जाता है दोस्तों सबसे जादा नदी भाईती है हमारे मद्यप्रदेश में और या तो समुद्र में जाके और किसी और नदी में जाके मिल जाती है अगला है देश का पहला पुरा तात्विक पार्क मद्य जिले में है अगला है ग्राम सभा की सुरुवात करने वाला देश का पहला राज्य मद्यप्रदेश है जो पंचायते होती ही वहाँ पर ग्राम सभा लगती है तो ऐसा करने वाला ग्राम सभा की सुरुवात करने वाला मद्यप्रदेश देश का प्रथम राज्य है अगला है द देश का प्रतम सौर से संचालिर टेलीकॉम एक्सचेंज टेलीफोन एक्सचेंज गहां पर है सौर से संचालिर टेलीफोन एक्सचेंज ये स्यूपूरी के आयोल पाठा में अगला कोस्चन है अगला question देखिए अगला question देखिए विकरन स्रोत इंडेक्स भोपाल में प्रारम किया गया है नेक्स्ट कोश्चन है मतवर्देस की राजधानी भोपाल में देश का पहला सैलिंग इसकूल सैलिंग यानि जहां पर तैराखी से रिलेटेट सिखाया जाता है जो नव सेना है हमारी नव सेना के सयोग से भोपाल में खोला गया है अगला है देवास पुलिस अधिक्चक कारेल है देवास का जो स्पी आपिस है इसको आई एसो प्रमान पत्र भी मिला है तो याद रखना है देवास का जो S.P.O.P. से उसको I.S.O. प्रमान पत्र मिला है कोश्चन पूछा जाता है अगला कोश्चन है मदप्रदेश के बायतुल जिले की कसाई गाउं कसाई गाउं ऐसा गाउं बन गया है जो गैर परमपरागत उर्जा स्रोत बायोमास सयंत्र द्वारा उत्पादित बिजली से बिजली से प्रकासित होने वाला देश का पहला गाउं बन गया है दोस्तो ये बैतुल जिले का कसाई गाउं तो याद रखना है कौन से वाली गेश से बायूमास सयंत्र से और बायूमास किसका एक्जामपल है गेर परंपरागत उर्जा के स्रोत का एक्जामपल है अगरा है भारत का पहला रामायन कला संग्रहाला ये मद्दप्रदेश के और्चा में इस्तापित किया गया है साथ ही ओर्चा में देश का पहला रामायन म्यूजियम भी स्तापित किया गया है ओर्चा में ओर्चा में एक मंदीर है जिसका नाम है राम राजा मंदीर ओर्चा में है दोस्तों जाके रूप में उन्हें पूजा जाता है तो याद रखना है बस यह रामयांट से रिलेटेट कोई चीज आई तो ओर्चा लगाना है ओर्चा बेतबन दी किना रहे है निवाडी जिले में चले गया वर्तमान में अगला है सरकारी खरीदी के आरक्षण पर लागू करने वाला सरकारी खरीदी में आरक्षण लागू करने वाला देश का पहला राज्य मध्यप्रदेश है जो सरकारी खरीदी होती है उस पर अगला है मध्यप्रदेश के जबलपूर में इस्तापित विद्धुत मंडल देश का पहला विद्धुत मंडल है जिसकी स्टापना एक दिसंबर 1950 को की गई थी आगे के फेक्ट डिसकस करते हैं इसो खतम करते हैं जल्दी से देखिए देखिए भोपाले एक्सप्रेस का नाम सुनाओगा आपने भोपाल एक्सप्रेस जो है भोपाल से लेके दिल्ली तक चलती है यह देश की पहली है इसी ट्रेन है जिसको 2003 में आईएसो प्रमाल पत्र मिला है समय पालन के लिए आईए सो प्रमाल पत्र मिला है समय पालन के लिए समझ में आ गया भेल भेल द्वारा भोपाल में संचालित जवाल लाल नहरू इसकुल भोपाल में है इसे भी 2002 में प्रमाल पत्र मिला है यह पहला इसकुल है देश का देश का पहला इसकुल है जवाल लाल नहरू इसको भी प घबर ट्रेजरी का प्रारम किया गया। अगला कोस्टेन है उनिस सो पजबें देश का पहला राष्ट्री युव महांच तौ मधी प्रदेस की राज़्धानी भोपाल में आयोजित हुआ था। तो देश का पहला राश्ट्री युवा महाउट्सव ये 1995 में मद्प्रदेश की राज़ानी भोपाल में आया जित हुआ था और 12 जनवरी 12 जनवरी को राश्ट्री युवा दिवस के रूप में मना आयाता है स्वामी विवेकनन्द के जैनती के आउसर पर तो अगला है देश का प्रथम ऐसा राज़ जिसने प्रतेक जिले में उद्धुक के अंदर इस्तापित किया है तो हर जिले में अपने अपने नाम के उद्धुक के अंदर इस्तापित किया है अगला है मद्यप्रतेश के जबलपूर जिले में देश का पहला ऐसा जिला बन गया है जो हासिल किया है जहां महतु आकांचा समदान एक दिन योजना लागू की गई थी जबलपूर में ग्राम संपर्क नामक वेबसाइट से जोड़ने से सपलता प्राप्त किये तो ग्राम संपर्क नामक वेबसाइट से जोड़ने में सपलता प्राप्त की है यह मद्यप्रदेश देश का एक मात्रा ऐसा राज्य है अगला है मद्यप्रदेश में सती प्रथा के साक्ष मद्यप्रदेश में सती प्रथा के प्रथम साक्ष मद्यप्रतेश के सागर जिले में इस्तित एरण अभिलेक से मिले एरण अभिलेक जो है ये सागर जिले में है दोस्तो इस से शर्प्रतम भारत में सती प्रथा के साक्ष मिले है सती प्रथा के साक्ष मिलें यह जो एरण अभिलेथ यह भानुगुप्त का अभिलेथ था अगला कोश्चन है देश का पहला सीव संगरहाल है मद्देप्रदेस की राज़ाईनी भोपाल के निकट भोजपूर में प्रस्तावीत है भोजपूर सीवलिंग है भोपाल के निकट रायसेन में भोजपूर नामक सीवलिंग है जिसे उत्तर भारत या पूरू का सोमनात कहा जाता है यह मद्द प्रदेश का सबसे बड़ा सीवलिंग है दोस्तों तो वहाँ पे सीव संगरहाले की स्तापना की गई है अगला कोश्च आगे का डिसकस कर रहे थे पार्ट नमबर थी है जिसमें पूरा हमने डिसकस कर लिए वीडियो का ऐसा लगा कमेंट करके बद सकते हमारी इस चेनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को जो MPPSC और PEB की जो तयारी कर रहे है उनके ग्रूप में सेर कर दियां करें दोस्तों बिल्कुल भी व्यूस नहीं आ रहे हैं वाच्टाइम भी नहीं आ रहा है और सब्सक्राइबर भी नहीं बढ़ रहे हैं तो सेर करें थोड़ा सा तो थैंक्स पर वाचिंग नमस्ते